हेलो फ्रेंड्स, मैं जयप्रकाश आप सब लोगों का अपने यूट्यूब चैनल JP Hydraulic Circuit में स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Types of Pump। Pump कितने टाइप के होते हैं, किस तरह से कैटेगराइज करते हैं, तो मेन मेन जो Pump है उसको हम देखेंगे और उसके बारे में हम देखेंगे कि किस तरह से क्या होते हैं। और इसका जो PDF है वो PDF मैं पूरा डिटेल में आपको पूरा लिंक में दे दूंगा, तो आप पूरा जिसको डिटेल में पूरा पढ़ना है इसके बारे में तो वो पूरा डिटेल में जाके उस PDF को डाउनलोड करके पढ़ सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो बने रहिए मेरे वीडियो में, और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा Pump, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था Pump और Pump के बारे में बताया था और पॉजिटिव और नॉन positive Displacement Pump के बारे में बताया था, क्या होता है, कैसे काम करता है। ठीक है फ्रेंड्स, क्यों इसे positive Displacement Pump बोलते हैं और क्यों इसे नॉन positive Displacement Pump या फिर डायनेमिक Pump बोलते हैं, तो आप मेरा पिछले वीडियो में जाके देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी देखते हैं कि उसके अंदर में कौन कौन से हम आते हैं Pump, हमारे कैटेगरी कौन कौन से आती है। देखिए फ्रेंड्स, Pump में आते हैं हम आ गया हमारा positive Displacement Pump और नॉन positive Displacement Pump। अब positive Displacement Pump में हमारा क्या आता है, Reciprocating Pump और Rotary Pump. अब Reciprocating Pump में है हमारा piston Pump, प्लंजर Pump और डायफ्राम Pump. ठीक है, तीन Pump आ गए हमारे रेसिप्रोकेटिंग में, जो कि रेसिप्रोकेटिंग मूवमेंट से वो देखेंगे अभी नीचे। ठीक है फ्रेंड्स, डिटेल में उसको देखेंगे Reciprocating Pump क्या है, कैसे है। ठीक है, उसकी इमेज वगैरह सब देखेंगे। तो ये हमारा Reciprocating Pump हो गया, रेसिप्रोकेटिंग और Rotary Pump. फिर आता है हमारा Rotary Pump दूसरा। तो Rotary Pump में भी अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप है, जिसमें कि gear Pump है। अब gear Pump में भी internal gear pump, external gear pump, lobe pump, gerotor pump, screw pump. ठीक है, उसके बाद फिर vane Pump आता है हमारा। तो vane Pump में भी अनबैलेंस vane Pump और बैलेंस vane Pump vane pump है। उसके बाद फिर है piston Pump. Piston Pump में भी दो टाइप आते हैं, एक्सियल piston Pump और रेडियल piston Pump. अब एक्सियल piston Pump में भी दो टाइप है, ठीक है, स्ट्रेट एक्सिस Pump और बेंट एक्सिस Pump. उसके बाद फिर हमारा आता है रेडियल piston Pump. अब रेडियल piston Pump में देखिए, इसमें भी दो टाइप आते हैं, स्टेशनरी सिलेंडर Pump और रोटेटिंग सिलेंडर Pump. उसके बाद फिर देखते हैं हमारा नॉन positive Displacement Pump आता है। तो नॉन positive Displacement Pump में या फिर डायनामिक Pump में हमारा क्या है, दो टाइप है, Centrifugal Pump और वर्टिकल Pump. सेंट्रीफ्यूगल में radial flow pump, axial flow और ये हमारा मिक्स फ्लो, ये तीन आ गए सेंट्रीफ्यूगल में। और हमारा वर्टिकल में आता है line shaft pump, submersible pump और horizontal mounted axial flow pump. ठीक है फ्रेंड्स, ये आ गया हमारा। अभी चलते हैं इसका कि एक एक टाइप का कि कैसा है क्या है, ये देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जो हमारा पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट में था Reciprocating Pump, वो हमारा ये हमारा Reciprocating Pump. ये कहता है कैसा करता है, ये हमारा रेसिप्रोकेटिंग मूवमेंट से हमारा क्या करता है, ऑयल को सक करता है, और इनलेट वाल है और ये आउटलेट वाल है, ऑयल को सक करता है और यहाँ डिलीवरी में देता है, ये रेसिप्रोकेटिंग मूवमेंट से। लेकिन ये कैसा है, फ्लक्चुएशन में करता है, इसलिए हम इसको यूज़ नहीं करते हैं। रेसिप्रोकेटिंग जो Pump है उसको हम अपने हाइड्रोलिक सिस्टम में यूज़ नहीं करते हैं, इसको मैनुअल Pump में हम ये लोग यूज़ करते हैं। जैसे कि हमारे कभी ऑयल की ज़रूरत है, कभी रिलीज़ करना है, हमारा ब्रेक वगैरह रिलीज़ करना है, कभी हाइड्रोलिक की ज़रूरत है, तो एक सेपरेट से Pump दिया होता है हैंड Pump, उसको हम यूज़ करते हैं। वहाँ पर हमारा Reciprocating Pump होता है, उसको यूज़ करके हम अपना सर्किट को उस कुछ देर के लिए हम वहाँ पे अपना प्रेशर जनरेट करा के अपना जो भी है हमारा रिलीज़ करना है हाइड्रोलिक सिस्टम से हमारा हमारे जैसे ब्रेक रिलीज़ करना है वो करना है, तो वो हम उसे करते हैं। तो टेम्प्रेरी यूज़ के लिए हम इसे यूज़ करते हैं, नहीं तो हम इसे यूज़ नहीं करते हैं, ज़्यादातर हम Rotary Pump ही यूज़ करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये फ्लक्चुएशन ऐसे अब पल्स में इसका मिलेगा। ठीक है फ्रेंड्स, थोड़ी देर देगा, फिर सक्शन लेगा, फिर देगा, तो ये एक झटके की तरह मिलेगा। हमें चाहिए कंटिन्यू फ्लो देने वाला, कंटिन्यू। ठीक है फ्रेंड्स, इसलिए हम Reciprocating Pump यूज़ नहीं करते हैं। ठीक है, ये देखिए ये हमारा डबल वाला, ठीक है, इसमें डबल सक्शन डबल डिस्चार्ज वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, रेसिप्रोकेटिंग मूवमेंट करेगा आगे पीछे और यहाँ से हमारा सक्शन और डिलीवरी मिलेगा। उसके बाद फिर देखिए जो कि हमारा था piston Pump के बाद फिर हमारा था प्लंजर Pump. ठीक है फ्रेंड्स, ये हमारा प्लंजर Pump, ये हमारा प्लंजर है, इसके फॉरवर्ड और बैकवर्ड मूवमेंट से हमें हमारा ऑयल का सक्शन और डिस्चार्ज होगा। प्लंजर Pump हो गया। फिर हमारा था डायफ्राम Pump, तो ये हमारा डायफ्राम Pump हो गया। ये देखिए हमारा डायफ्राम Pump, ये हमारा ये एयर पे चलता है। ठीक है, हम इसे स्लरी स्लरी के लिए ज़्यादातर यूज़ करते हैं, जैसे कहीं कीचड़ है, स्लरी है, तो सब चीज़ों को ये अच्छी तरह से ये क्लीन कर देता है, ये सक कर लेता है। ये ये डायफ्राम लगे हुए हैं इसमें, ये भी फॉरवर्ड और बैकवर्ड मूवमेंट की वजह से इसमें ये चेक वॉल लगे हुए हैं, चेक वॉल ओपन और क्लोज होते हैं, और ये हमारा ऑयल या फिर जो हमारा स्लरी है वो इसको ट्रांसफ़र करता है न्यूमेटिक एयर की मदद से। ठीक है, ये एयर से चलता है ये। ठीक है फ्रेंड्स, अभी चलते हैं हमारा Rotary Pump के ऊपर। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा Rotary Pump. Rotary Pump में जैसे कि हमने देखा था कि हमारा एक्सटर्नल gear Pump आता है, तो उसमें हमारा ये है एक्सटर्नल gear Pump. पहले देखते हैं, ये देखिए एक्सटर्नल gear Pump, क्योंकि इसकी जो टीथ है वो हमारे बाहर के साइड में है, देखिए बाहर के साइड में, इसलिए इसे एक्सटर्नल gear Pump कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और ये टीथ हमारा ड्राइव गियर है, ये ड्रिवन गियर है हमारा टीथ में से, तो हमारा एक्सटर्नल gear Pump हो गया, सक्शन यहाँ से करेगा, यहाँ से डिस्चार्ज। फिर हमारा आता है इंटरनल gear Pump, ये हमारा इंटरनल gear Pump है। ये देखिए इसमें ये जो हमारा गियर है इंटरनली में से इसके साथ, इस गियर के साथ, ठीक है, ये हमारा सीलिंग के लिए हम यूज़ करते हैं। ठीक है, इसे क्रेसेंट सील बोलते हैं, जिससे हमारा ऑयल, हमारा इस साइड का ऑयल है इधर लीक ना हो जाए। ठीक है, इसके लिए हम सीलिंग के लिए यूज़ करते हैं। तो ये हमारा इंटरनल gear Pump है। उसको अच्छे देखते हैं हमारा हमारा लूप Pump, ये लूप है, ये रोटर है, ये थ्री लूप वाला है, ये टू वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, इसे लूप बोलते हैं ये रोटर को। ये भी गियर की तरह ही काम करता है सेम। ठीक है फ्रेंड्स, ऑयल सक्शन करेगा, यहाँ से डिस्चार्ज करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, जिसको पढ़ना है डिटेल में मैंने लिंक दे दिया है, PDF का लिंक, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में, वो जाके पूरा डिटेल में इसका लिमिटेशन वगैरह सब सब पढ़ सकता है, पूरा डिटेल में मैंने दिया हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, ये जी रोटर Pump. ठीक है फ्रेंड्स, ये गे, gear Pump और रोटर दोनों की तरह काम करता है, इसलिए दोनों के मिक्सचर से बना हुआ है, इसलिए क्या करते हैं इसे जी रोटर Pump कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, फिर हमारा ये है स्क्रू Pump. देखिए इसमें दो स्क्रू जैसे लगे हुए हैं, जैसे कि हमारा ये इनलेट हो गया, ये आउटलेट। इसके मूवमेंट से हमारा ऑयल हमारा एक एंड से दूसरे एंड पे जाएगा। फिर आता है vane Pump. Vane Pump में भी जैसे कि देखा था आपने कि हमारा अनबैलेंस और बैलेंस वाला आता है। ये देखिए हमारा ये अनबैलेंस वाला है और ये बैलेंस वाला vane Pump है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स अब आता है हमारा piston Pump. ठीक है, piston Pump में भी हमारा क्या है, दो टाइप के हैं। ये हमारा एक्सियल piston Pump, ठीक है, ये एक्सियल piston Pump हो गया, और ये हमारा बेंट एक्सिस, एक्सिस बेंड है, ये ये स्ट्रेट है, स्ट्रेट एक्सिस और बेंट एक्सिस piston Pump है ये। ये पिस्टन लगे हुए हैं हमारे पूरे। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद फिर आता है हमारा रेडियल piston Pump. ये हमारा रेडियल piston Pump इस तरह का कुछ होता है रेडियल piston Pump हमारा। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद हमारा आता है non positive displacement pump. Non positive displacement pump में हमारा आता है Centrifugal Pump, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में इसका बताया था किस तरह से काम करता है। ठीक है फ्रेंड्स, उसमें भी आते हैं हमारे तीन टाइप के आते हैं Centrifugal Pump. ठीक है फ्रेंड्स, इसमें आता है रेडियल फ्लो, एक्सियल फ्लो और मिक्स फ्लो। ठीक है फ्रेंड्स, ये कैसा करता है, सक्शन लेगा और 90 डिग्री पे डिस्चार्ज कर देगा। ये जो इनलेट पाइप है उसके 90 डिग्री पे डिस्चार्ज कर देगा, तो रेडियल Pump हो गया। और एक्सियली मतलब इसके जो इसका शाफ्ट है ये प्रोपेलर का, उसके पैरेलली होते हुए जाएगा ये इसके। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसको एक्सियली फ्लो बोलते हैं। और ये दोनों का कॉम्बिनेशन है, ये हल्के एंगल पे देता है, पैरेलल भी चलता है शाफ्ट के हल्का और हल्के से एंगल पे भी देता है ये, तो इसलिए इसे मिक्स फ्लो बोलते हैं। देखिए रेडियल फ्लो सीधा 90 डिग्री पे डिस्चार्ज, ये हमारा मिक्स फ्लो हल्के एंगल पे दे रहा है डिस्चार्ज, और ये हमारा प्रोपेलर के थोड़ा पैरेलल चल के उसके बाद फिर डिस्चार्ज दे रहा है, तो ये एक्सियल फ्लो है, एक्सिस पे चल रहा है सीधा एक्सियल फ्लो। इसके बाद आता है हमारा वर्टिकल Pump. अब वर्टिकल Pump में देखिए इसमें स्टेजेस पे हमारे, इसमें यहाँ देखिए तीन स्टेज पे लग रहा है प्रोपेलर, जिसके हम ज़्यादातर अपने बोरवेल हो गया, कुआं हो गया, ये सब में हम यूज़ करते हैं पानी के लिए। तो ये वाला Pump है ये। तो वर्टिकल Pump भी हमारा डिवाइड होता है किसमें, लाइन शाफ्ट Pump में, फिर सबमर्सिबल Pump और horizontal mounted axial flow pump. तो फ्रेंड्स यही थे आज के वीडियो में। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। चलिए धन्यवाद।